आज की इस टेकनोलोजी के दोर में, जिसमें हम जी रहे हैं, उसमें बच्चों को पालने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? क्या आपको लगता है कि ट्रावल बच्चों को सिखाने का सबसे अच्छा तरीका है? आप सिर्फ जानवर ही पाल सकती है इंसान को पाला नहीं जाता ये इंसानियत के खिलाफ एक बड़ा अफराद है कि आपने पहले से ही तै कर लिया कि आपके बच्चे को क्या बनना चाहिए मैं एक पेरेंट हूँ, एक मा हूँ मैं जानना चाहती हूँ कि आज के इस टेक्नोलोजी के दौर में जिसमें हम जी रहे हैं, उसमें बच्चों को पालने का सबसे अच्छा तरीका क्या है मैं एक वर्किंग मदर हूँ, मैं उतना समय नहीं गुजार पाती जितना की मेरी माने गुजारा था आप उन लोगों के लिए क्या सुझाओ देंगे? तो आप ऐसा क्यूं सोचती है कि आपके माने अच्छा काम किया है? हाँ, मुझे लगता है आप ऐसा क्यूं सोचती है कि आपका बच्चा उसका हगदार नहीं है आपको इसे ऐसे देखना चाहिए हमें समझना चाहिए ये इस भारे में नहीं है कि कितना समय आप उनके साथ गुजारते हैं अगर आप बहुत जयादा समय गुजारते हैं तो वो परिशान हो जाएंगे तो आपका उनके साथ संबंध में होने का एक तरीका है मैं एक मा हूँ जब आप ऐसा बूलती हैं और आपको अपने बच्चे को पालना है आप सिर्फ जानवर को पाल सकती हैं इंसान को पाला नहीं जाता अगर आप एक इंसान को पालती हैं तो वो सिर्फ एक जानवर के जैसा होगा वो सिर्फ किसी जुंड के जैसा होगा आपको पालना नहीं चाहिए आप सिर्फ उन्हें विक्सित करें और देखें कि क्या खिलने वाला है पर पालना यानि आपने पहले ही तै कर लिया है कि उन्हें क्या बनना चाहिए ये कभी भी तै न करें मैं बता रहा हूँ, ये इंसानियत के खिलाफ अपराद है, मैं बहुत कठोश रब्द का इस्तिमाल कर रहा हूँ, ये इंसानियत के खिलाफ बहुत बड़ा अपराद है कि आपने पहले ही तैय कर लिया कि आपके बच्चे को क्या बनना चाहिए, सिर्फ करियर में, यहां माहन नहीं, बलकि हर तरीके से, नहीं, बच्चा होने की सुन्दरता यही है कि आप सिर्फ उन्हें विक्सित करें और देखें कि आखिर वो क्या बनने जा रहे हैं। इसे देखें, शायद यह कांटेदार पौधा हो या गुलाब का पौधा हो, अभी कांटेदार पौधा लगता हो, शायद बाद में गुलाब खिले, शायद आम का पेड़ हो या नारियल का पेड़, आप नहीं जानते, आपको बस पोषन देना है, सहरा देना है और देखना ह पालने का मतलब है कि आपने पहले ही नतीजा तई कर लिया है. आप ऐसा न करें. नैतिक्ता और सिधान्तों के मामले में? देखी है, आप अपने बच्चे को या खुद को नैतिक्ता पर आधारित देखना चाहती है? या अपनी इंसानियत पे आधारित क्या बहतर है? वो क्या है जिसकी इस दुनिया में कमी है? इंसानियत की. नैतिक्ता के नाम पे लोग एक दूसरे के प्रती अमान वी होते जा रहे हैं, है न? इसका क्या मतलब है? इंसानियत नैतिक्ता से बहतर आधार है. कभी भी नेतिक तब वो भाना है जिसकी आड़ में आप इंसान होने का दिखावा करते हैं पर मुझे लगता है कि आप तो इंसान है फिर आपको इस भाने की क्या जरूरत क्या आपको लगता है कि ट्रावल बच्चों को सिखाने का सबसे अच्छा तरीका है देखे, बिना सोचे समझे, सिर्फ घूमते रहना ज्यादा नहीं सिखा पाएगा या यह आपको वो चीजें सिखा देगा, जो आप अपने बच्चे को सिखाना नहीं चाहेंगी बहुत सारी चीजें सामने आएगी, जिनें आप कंट्रोल नहीं कर सकती यह हमेशा अच्छा नहीं होता, तो यह बाते अंग्रेज लोगों द्वारा बोली गई है और हम वही सब बाते दोहरा रहे हैं, क्योंकि अंग्रेज लोग एक छोटे से टापू में कैद थे अगर वो नहीं घूमते, तो अधिकतर वो काले वादल के अलावा कुछ और नहीं देखते ठीक है, यहां तक कि सूरज की रोशनी के लिए भी उन्हें भारत आना पड़ा तो यह ट्रैवल सिखाने का सबसे अच्छा तरीका है, यह किसी अंग्रेज व्यक्ति द्वारा कहा गया है क्योंकि वो एक बिल्कुल छोटे से टापू पर कैद थे, जब आप किसी टापू पर हों, तो आपको ज़रूर घूमना चाहिए पर अगर आप कहीं और हैं, तो मौज मस्ती के लिए टापू पर जाना चाहिए यही तो पूरी बात है, मैं उसे एक नुस्खे की तरह नहीं बनाऊंगा यह इस पर निर्भर करता है कि आप किस तरह के इंसान है कुछ लोग घूमने के साथ विक्सित होते हैं, कुछ घूमकर बरबाद हो जाते हैं मुझे लगता है कि इससे वैसे ही देखना चाहिए यह एक नुस्खे की तरह नहीं है, पर कई सारे लोगों को घूमने से फायदा होगा कम से कम वो अपने हर रोज के ढाचे से मुक्त हो जाएंगे जो उन्होंने अपने दिमाग में बना लिये है कि वो किस से बात कर सकते हैं, किस से बात नहीं कर सकते नई जगाओं में, नए लोग यह उनको थोड़ा ढीला कर सकता है सच में कर सकते हैं